उत्तर प्रदेश की योगी पुलिस हत्यारी हो गई है। जी आप सही सुन रहे हैं, योगी की पुलिस पर हत्या का आरोप लगा है और यह आरोप उस परिवार ने लगाया है जिस परिवार का मुखिया ही उनको छोड़कर चला गया है। जी हम बात कर रहे हैं Kanpur के कारोबारी manish gupta की। manish gupta की पत्नी ने गोरखपुर पुलिस पर हत्या का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि मेरे पति को पुलिस ने मार दिया है। तो वही manish gupta की हत्या को लेकर पुलिस विभाग के तीन पुलिसकर्मियों पर मामला दर्ज हुआ है। तो वही योगी सरकार का सख्त रवैया देखते हुए छह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड किया गया है। वहीं manish gupta की हत्या को राजनीतिक रंग दिया गया है। आज समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव manish gupta के परिवार से मिलने Kanpur पहुंच गए हैं, जहां Kanpur पुलिस ने manish gupta का अंतिम संस्कार अखिलेश यादव के पहुंचने से पहले कर दिया है। आखिरकार Kanpur पुलिस manish gupta की इस हत्या पर पर्दा क्यों डाल रही है, ये तो अपने आप में एक बड़ा सवाल है। आइए दिखाते हैं आपको आखिरकार अखिलेश यादव manish gupta के परिवार से मिलने क्यों पहुंचे।
Kanpur के व्यापारी manish gupta अपने तीन दोस्तों के साथ गोरखपुर के थाना रामगढ़ ताल के तारामंडल इलाके में ठहरे हुए थे। तभी रात में पुलिस चेकिंग करने गई। आरोप है कि पुलिस ने चेकिंग के नाम पर manish gupta से बदतमीजी की और इसी दौरान manish gupta के साथ मारपीट भी की गई, जिससे manish gupta की मौत हो गई। लेकिन जब इस मामले ने तुल पकड़ा तो पुलिस ने आनन फानन में छह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया, जबकि manish gupta का परिवार हत्यारी पुलिस के खिलाफ कार्रवाई की बात कर रहा है। पुलिस ने तीन के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया है। तो वही आज कारोबारी manish gupta के परिवार से समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव मिलने पहुंच गए। अखिलेश यादव के मिलने से पहले ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पुलिस पर सख्त कार्रवाई करते हुए manish gupta हत्याकांड में शामिल पुलिस वालों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की बात कही है। अब सवाल उठता है कि यदि उत्तर प्रदेश पुलिस बेदाग है तो सुबह-सुबह manish gupta का अंतिम संस्कार क्यों करवा दिया गया? क्या यूपी की पुलिस को अपने ऊपर लगने वाले दाग को बचाने का प्रयास किया गया, या फिर अखिलेश यादव के आने से पहले किसी के दबाव में ना आकर manish gupta का अंतिम संस्कार कराया गया? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिसके घेरे में उत्तर प्रदेश की योगी पुलिस है।
को न्याय मिल जाए, उनके जो मुजरिम हैं जिन्होंने उनकी हत्या करी है, उनकी सिर्फ नौकरी ना हटे, उनको जो एक हत्यारे की प्रक्रिया सम, जो सम, आम नागरिक होता है उसको जो दंड मिलता है वही दंड चाहिए।